Which pharmacy course is best after twelfth? B pharma, D pharma और Pharm.D. अगर आप D.Pharm करना चाहते हैं तो वो डिप्लोमा इन Pharmacy कोर्स होता है दो साल का, जिसे करने के बाद आप फार्मासिस्ट कहलाएंगे। इसके अलावा आप ना तो हायर एजुकेशन के लिए एलिजिबल होंगे और ना ही आप ग्रेजुएट कहलाएंगे। वहीं पे B.Pharm चार साल का ग्रेजुएशन कोर्स होता है। एक मिडिल क्लास फैमिली का स्टूडेंट ये कोर्स कर सकता है, ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता है, नॉर्मल ही इसका कॉस्ट आता है और चार साल का ये ग्रेजुएशन कोर्स होता है। इसे करने के बाद आप ग्रेजुएट हो जाएंगे, साथ ही साथ हायर एजुकेशन के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, वहीं पे आप फार्मासिस्ट भी बन जाएंगे। तीसरा आता है Pharm.D कोर्स। इसे करने के लिए एक अच्छा खासा कॉस्ट आपके पास होना चाहिए, फाइनेंशियली आप मजबूत होने चाहिए। इस कोर्स को करने के बाद आप अपने नाम के सामने डॉक्टर लगा सकते हैं। एज अ क्लिनिकल फार्मासिस्ट आप हॉस्पिटल में काम कर सकते हैं। अगर डॉक्टर अवेलेबल नहीं है तो आप पेशेंट का इलाज भी कर सकते हैं। ये एक डॉक्टरेट कोर्स होता है। इसकी जो टाइम ड्यूरेशन होता है पाँच साल होता है, एक साल की इंटर्नशिप होती है, तो टोटल इस कोर्स को करने में आपको छः साल लगते हैं। ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, प्ले स्टोर से हमारा ऐप जाके डाउनलोड करें। Thank you so much.